हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Carewell Pharma में। तो आज का हमारा Topic जो है वो है Polynuclear Hydrocarbon और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट Topic है और ये हम देख रहे हैं Pharmaceutical Organic Chemistry 2nd की Unit-4th। तो इससे यूनिट थर्ड तक हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, वो आपको प्लेलिस्ट में जाके मिल जाएंगे, नहीं मिले तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो चलिए हम समझते हैं Polynuclear Hydrocarbon को। तो ये होते क्या हैं, सिंपल हम इसके नेम से समझते हैं, जिससे हर चीज़ आसान हो जाती है अगर हम उस नाम से समझ लें क्या होता है। तो पॉलीन्यूक्लियर, यहाँ पे हम वर्ड समझते हैं, पॉली का मतलब होता है ज़्यादा, मतलब दो या दो से ज़्यादा वर्ड के लिए, मतलब कोई भी हो उसके लिए हम पॉली वर्ड यूज़ करते हैं। न्यूक्लियर यहाँ हम समझते हैं सर्कल रिंग टाइप। और हाइड्रोकार्बन, हमारे हाइड्रोकार्बन वो ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं जिनमें मतलब हाइड्रोजन प्लस कार्बन, ये दो चीज़ों से मिलके कोई कंपाउंड बना हो वो। तो हम फाइनली समझते हैं कि हमारा Polynuclear Hydrocarbon हुआ क्या। तो ये हमारे वो ऑर्गेनिक कंपाउंड हुए जिनमें हमारे ऑक्सीजन, सॉरी हमारे सॉरी हाइड्रोजन और कार्बन कंपाउंड से मिलके बने होते हैं और वो रिंग फॉर्म में होते हैं और मल्टीपल रिंग फॉर्म में होते हैं, मतलब दो या दो से अधिक जुड़े होते हैं। इनको हम लिखेंगे कैसे कि polynuclear hydrocarbon are those organic compound which contain hydrogen and carbon which further composed in the form of multiple aromatic ring, मतलब ये एरोमेटिक रिंग है इसके में। अब हमको पढ़ना क्या क्या है इन चीज़, इसमें पूरे Polynuclear Hydrocarbon में Synthesis देखनी है हमको, reaction देखनी है, structure and medicinal use of naphthalene, phenanthrene, anthracene, diphenyl methane and trimethyl methane, और इनके कुछ derivatives के बारे में भी पढ़ना है। तो चलिए हम बारी बारी से सबको देख लेते हैं। तो आज की वीडियो में हम कवर करेंगे naphthalene के बारे में, क्योंकि ये हमारी पहले इसकी Polynuclear Hydrocarbon की पहली वीडियो है, इसलिए आप इसको अच्छे से समझ लीजिए क्या होते हैं और naphthalene क्या होता है। इंपॉर्टेंट है, इनकी reaction, Synthesis सारा कुछ पढ़ेंगे। तो फ्रेंड वीडियो को पूरा देखते रहिए। चलिए शुरू करते हैं naphthalene से। तो naphthalene का हमारा structure कुछ ऐसा होता है कि आप ये समझिए हमारा जो बेंजीन था जिसके बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो उसको हम रेफरेंस में ज़रूर लेंगे क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो हमने यहाँ किया क्या कि सिंपल जो हमारा बेंजीन था, तो आप ये समझिए कि जब हमने बेंजीन बनाया तो बेंजीन के साथ दो जुड़वा हो गए, मतलब बेंजीन जुड़वा हो गए और हमारे दो जुड़वा बच्चे हैं ये आपस में जो अटैच हो गए। तो ये हमारा क्या हो गया naphthalene, मतलब दो बेंजीन साथ में जुड़े हुए हैं, फ्यूज्ड बोल सकते हैं हम इनको, मतलब आपस में जुड़े हुए हैं। ये हमारे क्या है naphthalene. अब इनका structure हमको चार चीज़ें देखनी है यहाँ पे, Synthesis, reaction, structure and medicinal use, और एक और देखनी है इसके डेरिवेटिव। पांच चीज़ें हमें यहाँ देखनी है, तो बारी बारी से हम पांचों चीज़ों को कवर करेंगे। पहला हमारा structure of naphthalene. तो structure में हमको क्या बनाना होता है, पहले उसका structure बनाना होता है, उसके बाद उसके बारे में कुछ उसकी केमिकल बातें बतानी पड़ती हैं, जैसे उसका एंगल कितना है। तो बेंजीन में हमारा एंगल कितना था 120 डिग्री, तो वही यहाँ पे होगा क्योंकि है ये बेंजीन का ही रूप, बस बेंजीन दो आपस में जुड़ गई हैं, इसलिए ये हमारे क्या हो गए naphthalene. अब ये हमारा 120 डिग्री हो गया। उसके बाद इसमें हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है, तो इसमें अभी sp2 hybridization होती है, क्योंकि ये कार्बन कार्बन यहाँ पे बॉन्ड है, यहाँ डबल बॉन्ड हो रही है, यानी कि यहाँ फाइनल 1 2 3 तीन हमारे क्या आते हैं सिग्मा बॉन्ड, और तीन सिग्मा बॉन्ड मतलब दो sp2, चार सिग्मा बॉन्ड मतलब एस पी थ्री, दो सिग्मा बॉन्ड मतलब एस पी सिंपल। और अगर एक भी सिग्मा बॉन्ड ऐसा होगा नहीं, क्योंकि सिंगल बॉन्ड तो बनेगा ही बनेगा कहीं ना कहीं कार्बन कार्बन के बीच में। तो ये इस बेस पे हम करते हैं। मैं कभी स्पेशल वीडियो बनाऊंगा हाइब्रिडाइजेशन पे, जिसमें आप समझ जाएंगे। तो ये हमारा structure है। अब इसमें एक हमारा ये कॉमन structure बनता है, ये आप देख लीजिए। तो इसको हम क्या करते हैं, रेजोनेंस तो होती है क्योंकि ये भी हमारे क्या है, डिलोकलाइज हो रही हैं। तो ये रेजोनेंस होती है, इस चक्कर में ये हमारे बनते हैं गोल गोल सर्कल, इसको हम बोलते हैं पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और ये हमारे सर्कल रिप्रेजेंट करते हैं इस चीज़ को। फिर हमारा यहाँ पे हम रेजोनेंस वाले structure देख लेते हैं क्या है। तो ये हमारा तीन रेजोनेंस के structure बनाता है, एक ये, एक ये, एक ये। अब ये हो कैसे रहे हैं, मैंने बहुत से लोगों के डाउट सुने हैं, लोग कहते हैं कि रेजोनेंस कैसे मतलब शिफ्ट करते हैं, वो वो चीज़ हमको नहीं आती, इसलिए मैं यहाँ आपको बड़े में दिखाता हूँ। तो देखिए ये हमारा पहला यही है। अब शिफ्ट कैसे करेगा, तो आप समझिए एक तरह से ऐसे हमारी क्लॉक चलती है क्लॉकवाइज, और एक हमारी चलती है ऐसे एंटी क्लॉकवाइज। तो इस चीज़ को याद में रख के आप क्लॉकवाइज चलाते जाइए तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। क्लॉकवाइज चलाएंगे तो क्या होगा, ये हमारा एक मतलब एक कदम आगे बढ़ाइए बस, फिर हमारा ये इधर और ये हमारा इधर, ऐसा घूमा। अब पहले हम सिर्फ इसमें करेंगे क्योंकि हमारा ये सेप बच जाएगा, ये हमारा सिंपल इसमें naphthalene में करते हैं। फिर हम जब ये करेंगे तो देखिए ये वाला हमारा यहाँ आया था, तो देखिए ये हमारा कहाँ आ गया इधर, फिर ये हमारा यहाँ पे, फिर ये हमारा आया यहाँ से यहाँ पे आ गया, ये हमारा आ गया। सिंपल है ना जी। अब हमको क्या करना है, फिर हमको अब बॉन्ड शिफ्ट करना है, तो हम वही एंटी वो सॉरी क्लॉकवाइज ऐसे आगे बढ़ रहे हैं। देखो ये यहाँ पे बढ़ा, ये यहाँ पे बढ़ा, मतलब बॉन्ड आगे बढ़ते जा रहे हैं। जब आगे बढ़ेंगे अब क्या होगा, ये वाला बॉन्ड देखो यहाँ पे आया था तो यहाँ पे चिपक गया, ये वाला हमारा नीचे गया था तो यहाँ पे चिपक गया, ये वाला यहाँ आया तो यहाँ पे चिपक गया। बहुत ही ज़्यादा इजी है फ्रेंड, कोई इसमें ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है। ये हमारे तीन structure यहाँ पे बन गए हैं, ठीक है। अब इसमें ये हमारा रेजोनेंस, अब इसमें हमारी क्या होती है, बॉन्ड लेंथ जो होती है वो इनकी अलग अलग होती है। जैसे बेंजीन में हमारी बॉन्ड लेंथ फिक्स थी कि कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड और कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड दोनों की सेम थी, क्योंकि इसमें एक ही रेजोनेंस बन रहा था। इसलिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे और यहाँ पे, इस जगह पे, इस जगह पे, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड, लेकिन यहाँ पे है नहीं, यहाँ पे है डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ है नहीं। इसलिए क्या होता है कि इनमें हमारी जो रेजोनेंस बनती है ना, वो इन जो बॉन्ड लेंथ हमारी बनती है वो डिफरेंट होती है। जैसे समझिए सी वन और सी टू के लिए हमारी one point three six angstrom है और सी टू और सी थ्री के लिए हमारी वन पॉइंट फोर जीरो। तो ये डिफरेंट बनती है हमारी। और इसकी नंबरिंग हम करते हैं यहाँ से, इस जगह से हम स्टार्ट करेंगे one two three four five six seven eight. तो ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। अब हम इसकी Synthesis देख लेते हैं। Synthesis और मेथड ऑफ प्रिपरेशन एक ही बात होती है। Synthesis मतलब बनाना और मेथड ऑफ प्रिपरेशन तैयार कैसे करें उस मेथड को।
तो इसके अंदर हम यहाँ पे देखेंगे हमारे होंगे, पहले हम कर सकते हैं फ्रॉम पेट्रोलियम, मतलब जो हमारी पेट्रोलियम होती है उसको हम क्या करते हैं, कॉपर की प्रेजेंस में 680 डिग्री पर हम क्या कर देते हैं, उसको पास कराते हैं। और जब पास कराते हैं पेट्रोलियम फ्रैक्शन को तो हमारा क्या बनाता है, Naphthalene और मिथाइल Naphthalene. अब एक और चीज़ यहाँ पे मिथाइल Naphthalene बन गया, फिर हम क्या करते हैं, मिथाइल Naphthalene को सेपरेट कर लेते हैं अलग, फिर हम इसको फर्दर अंडर प्रेशर मतलब प्रेशर कम करके और H2 के प्रेजेंस में हीट कराते हैं, तो हमारा ये भी फिर Naphthalene बन जाता है। मतलब हमारा पेट्रोलियम फ्रैक्शन से हमें फाइनली Naphthalene ही मिलता है। अब मैंने एक कुछ लोगों का ये डाउट सुना था, आज मैं डाउट भी क्लियर कर रहा हूँ कि लोग यहाँ कहते हैं कि ये हम सर ये कैसे लिखें, मतलब उन्हें ये लैंग्वेज लिखने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और ये वो याद कर लेते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल है, बस आपको अगर ये याद है तो ये तो बहुत ईजी है। और जो हमारी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री होती है ये हमारी मतलब बोलने में याद करने में कम होती है लेकिन लिखने में ज़्यादा हो जाती है। कैसे देखिए, मैंने यहाँ दो मिनट नहीं लगे बोल दिया लेकिन लिखने में इतना सारा है। कैसे, हमें सबसे पहले लिखना है कि when petroleum fraction is react with या is treated with copper या passes with copper at 680 degree Celsius then it gives naphthalene plus methyl naphthalene. Further मतलब आगे फिर हम मिथाइल Naphthalene सेपरेट करेंगे, firstly separate methyl naphthalene, then it react with H two, then further it react with H two in under pressure by in the presence of heat, मतलब हीट प्रोवाइड करेंगे, then it convert into naphthalene. मतलब हमने यहाँ से Naphthalene लिया, मिथाइल Naphthalene, और फिर हमने मिथाइल Naphthalene को दोबारा एच टू के साथ प्रेशर किया तो हमारा Naphthalene बन गया। तो ऐसा ही हम यहाँ पे लिख भी सकते हैं, बहुत ज़्यादा कोई हार्ड नहीं होता है इसमें। ये हमारा पेट्रोलियम के द्वारा हो गया। अब हम देखते हैं फ्रॉम फोर फिनाइल वन ब्यूटीन। अब इसमें वही है, देखिए ये हमारा पूरा फोर फिनाइल वन ब्यूटीन का हमारा structure है। अब इसको हम करते क्या है कि रेड हॉट कैल्शियम ऑक्साइड से पास कराते हैं। कैल्शियम ऑक्साइड देखिए यहाँ साइन लगा दिया रेड हॉट के लिए, मतलब हमने यहाँ से हीट का साइन लगा दिया। अब ये करेगा क्या कि यहाँ से मैं इसको ना आपको थोड़ा इसमें दिखाता हूँ डिटेल्स में, जिससे आपको समझ आ जाएगा। तो जैसे हमारा ये है, तो ये हमारा क्या है, पूरा का पूरा फोर फिनाइल वन ब्यूटीन ये बना हुआ है, यहाँ पे देखिए सेम है, बस इसको मैंने यहाँ लाइन फॉर्म में ले लिया। तो ये कैल्शियम ऑक्साइड यहाँ पे है, इस करता क्या है कि यहाँ से देखो ये हाइड्रोजन को हटा देगा, और जब यहाँ से हाइड्रोजन हट जाएंगे तो जो कार्बन कार्बन के बीच में एक एक बॉन्ड कम हो जाएगा, तो कार्बन कार्बन आपस में बॉन्ड बना लेते हैं। मतलब जैसे ये है कार्बन की चार वैलेंसी होती है और इस कार्बन की भी चार वैलेंसी है। अब अगर हम ये हाइड्रोजन ये हाइड्रोजन हटा देंगे, दोनों को रिमूव कर देंगे, अब इन्हें स्टेबल होने के लिए चार तो चाहिए, तो ये आपस में बॉन्ड बना लेते हैं। अब एक बॉन्ड यहाँ पहले से था, अब हाइड्रोजन रिमूव की बजाय एक और बॉन्ड बनाएंगे तो यहाँ डबल बॉन्ड बन जाता है, यहाँ डबल बॉन्ड पहले से, यहाँ डबल बॉन्ड बन जाता है, ये जुड़ जाते हैं और हमारा ये पूरा Naphthalene फॉर्म हो जाता है। इतना सिंपल सा है ये।
अब हम देखते हैं four phenyl three butanoic acid के साथ। अब ब्यूटानिक एसिड आ रहा है, इसका मतलब क्या है, कोई कार्बोक्सिलिक एसिड एंड में जुड़ा होगा, तो वही है यहाँ पे। ये हमारा क्या है, पूरा बेंजीन है, इसके साथ हमारा ये जुड़े हुए हैं यहाँ पे। अब फिनाइल क्योंकि हमने यहाँ से नंबरिंग की है, क्योंकि कार्बोक्सिलिक एसिड हमारा बहुत ही ज़्यादा, मतलब इसको प्राथमिकता देते हैं कि सबसे पहले हम कभी भी गिने तो यहाँ इसकी तरफ से गिने, तो जहाँ से हमने इसको मतलब गिनती की है नॉमेनक्लेचर में। फिर हम क्या करते हैं, यहाँ पे कंसनट्रेटेड H two S O four की प्रेजेंस में reaction कराते हैं, जिससे क्या होता है एच टू मतलब हमारा वाटर बाहर निकल जाता है। और यहाँ से देखिए इसका ओ एच और इस बेंजीन का एच निकल जाता है, यहाँ पे एक डेफिशिएंसी मतलब यहाँ पे एक कम हो जाता है बॉन्ड, एक बॉन्ड यहाँ पे कम हो जाता है, तो ये आपस में बॉन्ड बना लेते हैं और हमारा ये फॉर्म हो जाता है। अब ये हमारा अनस्टेबल फॉर्म होता है। फिर हम इसको क्या करते हैं, फर्दर हम ऑन रीअरेंजमेंट कर देते हैं। यहाँ से देखिए इधर का बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा, इधर का इधर हो जाएगा और हमारा ये वन नेप्थॉल बन जाएगा। फिर हम इस वन नेप्थॉल की फर्दर जिंक के साथ reaction कराते हैं, तब जाके हमारा फाइनली यहाँ naphthalene बनता है। जिंक के साथ reaction कराई, यहाँ से एक ये हमारा रिमूव हो जाएगा और यहाँ से हमारा बॉन्ड यहाँ पे जुड़ जाएगा। देखिए पूरा हो गया, बाद में हमारी रेजोनेंस पूरे में हो जाती है। और जेड एन ओ यहाँ से ये ऑक्सीजन बाहर निकल गया है, जेड एन ओ बाहर हो गया। ये हमारी सिंपल एक तरह से देखें तो ये हमारी रिडक्शन थी, क्योंकि हमने इसमें ऑक्सीजन को बाहर निकाल दिया। अब हमारा चौथा है वाई हॉवर्ड Synthesis. ये हमारा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये आप समझिए सीधे फाइव मार्क्स में भी पूछ सकते हैं कि मतलब write down the Haworth synthesis of preparation of naphthalene, मतलब naphthalene की प्रिपरेशन के लिए हॉवर्ड Synthesis को लिखिए। तो ये हमारी पांच स्टेप reaction है, मतलब फाइव स्टेप में complete होती है। फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इजी है, हमको बस ऐसे लगेगा कि ये फाइव स्टेप में बहुत ज़्यादा हाई है, ऐसा कुछ नहीं है। जो हमारा यहाँ से हमने प्रोडक्ट बनाया इसका, फिर इसी प्रोडक्ट को हम दूसरी reaction में एज अ रिएजेंट यूज करेंगे, वही तो, तो हमको बस पहली reaction ये याद रखनी है अच्छे से, फिर हमारी होती जाएगी। और मैंने यहाँ कुछ नाम भी रख रखे हैं जिससे आपको ईजी हो। जैसे स्टेप वन में हमारी परफॉर्म हो रही है फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन। अब एसाइलेशन फ्रीडल क्राफ्ट हो रही तो हमने A L series A L C L three की प्रेजेंस में होगी। ये चीज़ हमको यहाँ से मिल गई क्योंकि हमारी फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन की हमें A L C L three चाहिए। अब बेंजीन की reaction हम यहाँ कराते हैं सक्सीनिक एनहाइड्राइड के साथ in the presence of A L C L three. ये करता क्या है कि ये हमारे इसको बेंजीन और ये दोनों मिलके हमारे बनाते हैं बीटा बेंजोइल प्रोपियोनिक एसिड। ये हमारा यहाँ पे परफॉर्म हो जाता है। उसके बाद हम इसको दूसरी reaction आते हैं जो हमारी है क्लीमेंसन रिडक्शन। अब क्लीमेंसन रिडक्शन, अब रिडक्शन हो रहा है तो इस चीज़ में आप एक चीज़ याद रखिए कि जहाँ भी क्लेमेंसन रिडक्शन आए आपको जिंक और यहाँ पे एच जी मरकरी और अपॉन एच सी एल, मतलब एच सी एल की प्रेजेंस में कराना है, जिसको हम बोलते हैं अमोलगेमेटेड जिंक।
ये आपको वर्ड याद रखना है। और जेड एन एच जी इसकी प्रेजेंस में हम कराते हैं क्लेमेंसन रिडक्शन। फ्रेंड्स बस आपको अगर नेम वाइज कुछ कुछ याद है ना तो ऑर्गेनिक बहुत सिंपल है, बस आपको सारा कुछ वही मिला देना है। और ये लैंग्वेज तो है ही सिंपल। अब यहाँ पे हमने देखिए जो हमारी इस reaction में हमारा प्रोडक्ट निकला था बीटा बेंजोइल प्रोपियोनिक एसिड, उसी को हमने यहाँ पे फर्दर लिया है। फिर इसके साथ हम क्लेमेंसन रिडक्शन कराएंगे, मतलब इसको हम ट्रीट करा रहे हैं इसके साथ जो हमारा एम एल गैलेमेट जिंक है, एम एल गैमेटेड जिंक यानी कि Z N H G in the presence of hydrochloric acid. सारा कुछ वही लिखा होता है जो हम यहाँ लिखते हैं, मतलब आप या इसे लिख लो या इसे लिख लो, आप एक चीज़ बना सकते हो। इसकी प्रेजेंस में कराते हैं तब हमारा बन जाता है गामा फिनाइल ब्यूटारिक एसिड। यहाँ से हमारा ये, ये जो होता है ना जिंक यहाँ लग जाए, समझ लो ये हमारा ऑक्सीजन रिमूव करा रहा है। यहाँ इसने यहाँ से ऑक्सीजन को रिमूव करा दिया और यहाँ पे हमारा एच टू जुड़ गया और हमारा बन गया गामा फिनाइल ब्यूटारिक एसिड। अब हम तीसरे स्टेप करते हैं रिंग क्लोजर reaction, मतलब नाम से ही समझ आ रहा है कि इसमें हमारी रिंग फॉर्म हो जाएगी यहाँ पे। तो इसमें होता क्या है कि हमने पहला ये तो प्रोडक्ट हमें लेना ही है, यहाँ हमने ले लिया गामा फिनाइल ब्यूटारिक एसिड। फिर इसको हम कराते हैं कंसंट्रेटेड H two S O four की प्रेजेंस में फॉस्फोरिक एसिड के, या तो फॉस्फोरिक एसिड भी ले सकते हैं और हम कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेजेंस में जब हम इसको हीट कराते हैं तो हमारा फॉर्म होता है टेट्रालोन। और ये हमारा टेट्रालोन क्या है, एक क्लोज रिंग क्लोजर है, मतलब ये हमारी क्या है रिंग फॉर्म हो गई। इसको हम अल्फा टेट्रालोन भी बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे हमारी अल्फा पोजीशन एक है, ठीक है। इसके बाद हमारा ये टेट्रालोन बन गया। अब हमारी चौथी reaction आती है, इसमें फर्दर हमारा फिर क्या हो रहा है क्लेमेंसन रिडक्शन। अब आपको यहाँ से अगर नाम याद था तो आपको फिर ये भी याद है कि हमने यहाँ से इसे उठाना है अल्फा टेट्रालोन को, उसके बाद क्लेमेंसन रिडक्शन मतलब क्या है जिंक और एच जी और एच सी एल की प्रेजेंस में। आपको बस अगर नाम याद है reaction बहुत सिंपल है। ये यहाँ से उठाया, reaction किया आपने और यहाँ से क्या बन गया वही एच है तो ओ हमारा गायब, यहाँ से भी ओ गायब किया था, यहाँ से भी हमारा क्या गायब हो जाएगा ऑक्सीजन गायब हो जाएगा, हमारी ये हमें टेट्रालिन मिल जाएगी, मतलब टेट्रालोन से हमें टेट्रालिन मिल गई। अब हमारी पांचवा स्टेप फाइनल आता है जिसमें हमारे एरोमेटाइजेशन reaction, मतलब नाम से समझे तो क्या है, अब इसमें हमारा कंपाउंड जो एरोमेटिक कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब हमारी naphthalene फॉर्म हो जाएगी। तो टेट्रालिन क्या करते हैं, जब हम टेट्रालिन को हीट कराते हैं पैलेडियम के साथ, तो पैलेडियम हमने एक चीज़ जानते थे, पैलेडियम हमारा किस में यूज होता है, एट अ कैटलिस्ट यूज होता है। जब हम क्या करते हैं हाइड्रोजन को मतलब रिमूव करते हैं, हाइड्रोजन को रिमूव करने के लिए हमारा ये यूज होता है। अब इसमें हुआ क्या, जैसे ये तो हमारा हो गया एक रिंग परफॉर्म, आप थोड़ा समझ भी लीजिए। अब ये हमारी है तो यहाँ पे हमारे क्या है, ये हमारा साइक्लो, अगर आप ध्यान से देख लें साइक्लो है ये वो नहीं है, तो मतलब यहाँ पे हमारे दो हाइड्रोजन है, यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ हाइड्रोजन है, दो दो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं। अब इसने किया क्या, यहाँ से दो हाइड्रोजन निकाल दिए, ये हाइड्रोजन है और ये हाइड्रोजन है, तो इसने यहाँ से दो हाइड्रोजन निकाल दिए और दो हाइड्रोजन यहाँ से निकाल दिए। अब दो हाइड्रोजन यहाँ से निकाले मतलब यहाँ कार्बन के पास एक कम, यहाँ कार्बन के पास एक कम, तो ये आपस में बॉन्ड बना लिया और डबल बॉन्ड बन गया। यहाँ से निकले इन दोनों कार्बन के पास एक एक कम, तो ये आपस में बॉन्ड बना लेंगे और देखिए हमारा डबल बॉन्ड फॉर्म हो गया और यही हमारा Naphthalene फॉर्म हो जाता है। ये सिंपल हमारा हो रहा है एरोमेटाइजेशन reaction. तो ये हमारी haworth synthesis थी, तो ये पूरे हमारा complete हो चुका है। अब हम देख लेते हैं कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज़ इसकी Naphthalene की। तो क्या है, ये एक कलरलेस क्रिस्टलाइन सॉलिड है और कलरलेस मतलब सॉलिड है, कलरलेस लिक्विड। उसके बाद मेल्टिंग पॉइंट इसका 82 डिग्री सेल्सियस और बॉइलिंग पॉइंट इसका 218 डिग्री सेल्सियस। ये याद करने की कुछ कुछ चीज़ें हैं। ये हमारा पानी में इनसॉल्यूबल होता है, मतलब पानी में डिजोल्व नहीं होगा, तो फिर किस में डिजोल्व होगा, हमारे ईथर, बेंजीन और हॉट इथेनॉल, इनमें ये डिजोल्व होता है। उसके बाद इसका जो कैरेक्टर है मोथ बॉल ऑर्डर का होता है। अब मोथ बॉल हम जानते हैं क्या होती है, जो आपने Naphthalene की गोलियां देखी होंगी जो हम गर्म कपड़ों में, अपनी अलमारी वगैरह में, बेड में नीचे डाल देते थे, जिससे हमारे गर्म कपड़े या वो हों जिनमें बदबू ना आए और वो ख़राब ना हो, तो उन सब बॉलों को हम बोलते हैं मोथ बॉल, जो हम इसमें यूज करते हैं। तो ये वही ऑर्डर की है जो उसकी स्मेल होती है, गंध बहुत अजीब टाइप की होती है, उसको ये होते हैं। अब हमारी reaction ऑफ देख लेते हैं। अब हमारा क्या है यहाँ पे reaction, तो हम यहाँ पे देखें कहाँ कहाँ तक पहुँच गए हम। Synthesis देख लें, structure देख लिया, अब reaction और यूजेस पे आएंगे हम। तो reaction क्या क्या है इसकी देख लेते हैं। तो Naphthalene हमारा इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction देता है। अब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction हमने देखा था बेंजीन में, तो हमको यहाँ कितना इजी होगा कि हमें जहाँ जहाँ हमने बेंजीन रखा था बस उस जगह हमको क्या रखना है, Naphthalene, और हमारी reaction complete होती चली जाएगी। एक चीज़, अब हमारे ये पोजीशन यहाँ से है एट तक, तो किस पोजीशन पे हमारा जुड़ता है, तो इलेक्ट्रोफिलिक हमारा अटैक करता है इस पोजीशन पे, तो हमारा या तो वन पे जुड़ेगा या टू पे जुड़ेगा। तो दो सिचुएशन है, जब हमारा वन पे जुड़ा तब ये है, टू पे जुड़ा तो ये है। अब जो हमारा अगर वन पे इस जगह पे जुड़ता है ना, तब हमारा ये कंपाउंड ज़्यादा स्टेबल होता है इसके मुकाबले। ये चीज़ याद रखिए। यहाँ पे क्यों स्टेबल है इसको थोड़ा सा देख लेते हैं कि जैसे यहाँ पे जुड़ा हमारा, तो हमारा यो ये वाला बॉन्ड है ना, इसके पास इतनी पावर है कि यहाँ भी जा सकता है यहाँ भी, मतलब इसके पास रेजोनेंस है थोड़ी सी। लेकिन अगर ये दो पे जुड़ गया तो हमारा यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आएगा और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आएगा, तो यहाँ का बॉन्ड शिफ्ट नहीं कर पाएगा और यहाँ का बॉन्ड भी शिफ्ट नहीं कर पाएगा। मतलब इस जगह ने इसको और इसको दोनों को कवर कर दिया। लेकिन अगर यहाँ आता है तो हमारी ये और ये दोनों जगह हमारी खुली है, जिस वजह से हमारा थोड़ा सा स्टेप वो हो जाता है, हमारा डिलोकलाइजेशन और रेजोनेंस हो जाती है एक फॉर्म, इसलिए। और ये तो हमको पता ही है कि जितना ज़्यादा रेजोनेंस उतना ज़्यादा कोई कंपाउंड स्टेबल, तो हमारा ये स्टेबल हो जाता है और ये हमारा कम स्टेबल है। ये सिंपल हमारी क्या है, इलेक्ट्रोफिलिक। अब हम देख लेते हैं कैसे, कुछ कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं हम, जैसे नाइट्रेशन। तो नाइट्रेशन में सिंपल था कि Naphthalene की reaction हम एच एन ओ थ्री के साथ कराएंगे in the presence of H two S O four, जो हमने पहले नाइट्रेशन में पढ़ा था कि एच एन ओ थ्री यानी कि नाइट्रिक एसिड के साथ reaction कराते हैं, तो हमारा क्या बन जाएगा, वन नाइट्रो Naphthalene. अभी हमने देखा ना यहाँ जुड़ेगा स्टेबल के लिए, तो यहाँ पे हमारा जुड़ जाता है वन नाइट्रो Naphthalene हमारा बन गया। दूसरा हम यहाँ देखते हैं फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन।
इसमें क्या हो रहा है, वही A L C L three की प्रेजेंस में होगा और किसके साथ होगा, एसाइलेशन है तो एसाइल क्लोराइड के साथ होगा, एसिटाइल क्लोराइड बोलो एसाइल क्लोराइड, तो क्या है C H three C O C L, यहाँ पे सी एल है फ्रेंड्स, तो C H three C O C L ये इसके साथ हमारी reaction होगी और हमारा यहाँ पे जो हमारी पहली पोजीशन है यहाँ पे हमारा सी ओ सी एच थ्री जुड़ जाएगा और हमारा बन जाएगा one acetyl naphthalene. Simple reaction है, वही है, बस हमको क्या करना है, बेंजीन की जगह Naphthalene लगाना है। और अगर आपको उनमें भी कोई प्रॉब्लम हो बेंजीन के किसी में तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, मैं सबका सॉल्यूशन करूँगा। फिर हम तीसरी देख लेते हैं एल्काइलेशन। अब एसाइलेशन में C H three C O C L था, यहाँ हमारा होता है C H three C H two C L, मतलब यहाँ हमारा एसिटाइल क्लोराइड था, यहाँ हमारा एल्काइल क्लोराइड होता है। तो हम एल्काइल क्लोराइड के साथ इसकी reaction कराते हैं तो हमारे इस पोजीशन पे हमारा एल्काइल ग्रुप अटैच हो जाता है और एच सी एल बाहर निकल जाता है। ये सिंपल है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एल्काइल ग्रुप, एल्काइल ग्रुप कौन से, यहाँ C H three C H two ये वाले हमारे सारे ग्रुप कौन से होते हैं, एल्काइल ग्रुप। तो ये हमारी reaction हो गई है। कुछ और reaction देख लेते हैं अदर, जैसे हमारी रिडक्शन reaction. तो रिडक्शन में क्या है, हम सिंपल समझ रहे हैं कि रिडक्शन होगा मतलब क्या होगा, हाइड्रोजन थोड़ा बहुत रिमूव हो जाएंगे, मतलब जुड़ जाएंगे, जो भी हो। देख लेते हैं क्या है यहाँ पे। तो हमारा naphthalene undergo reduction more readily than benzene. Benzene से ज़्यादा हमारा जो, जो है Naphthalene है वो reaction देता है, क्योंकि इसके पास ज़्यादा रेजोनेंस होती है। फिर ये क्या करता है, सोडियम और इथाइल एल्कोहल इनकी प्रेजेंस, इनके साथ रिएक्ट करता है और 78 डिग्री सेल्सियस पर, तो हमारा ये बनाता है वन फोर डाई हाइड्रो Naphthalene. यहाँ से हमारा देखिए, यहाँ से मतलब बॉन्ड हमारे कुछ टूट चुके हैं, मतलब क्या है यहाँ पे हाइड्रोजन जुड़े होंगे फिर, तो यहाँ से अगर बॉन्ड टूटे हैं तो। अब हमारा ऑक्सीडेशन है, ऑक्सीडेशन भी अगर आपको ये याद हो कि राइट रिडक्शन कैसे होते हैं, ऑक्सीडन कैसे होते हैं, तो बहुत सारी reaction हैं, बहुत सारे कंपाउंड हैं जिनको आप इजीली बना सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो ये जनरल चीज़ है जो आपको ऑर्गेनिक में याद रखनी पड़ेंगी। तो हमारा ऑक्सीडेशन में हम क्या करते हैं, सी आर ओ थ्री के साथ, और ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन मतलब ऑक्सीजन जुड़ जाएंगे इसमें। तो यहाँ से हम सी एच आर ओ थ्री की प्रेजेंस में इसके C H three C O H के साथ reaction कराते हैं, react with chromium trioxide in acetic acid at room temperature. तो हमारा ये देता है वन फोर Naphthalene क्विनॉन, ये हमारा वन फोर Naphthalene क्विनॉन यहाँ पे फॉर्म हो गया। अब हम इसके कुछ medicinal use देख लेते हैं। तो क्या है, सबसे पहले ये हमारा मोथ बॉल्स में यूज़ होता था, जो हम कपड़ों वगैरह में डालते थे और भी यूज़ करते थे ख़राब, लेकिन आजकल मतलब रिसेंटली अब इसकी जगह हमारा पी डाइक्लोरो बेंजीन का यूज़ होता है, क्योंकि इसमें ऑब्नोसियस ऑर्डर थोड़ा कम है। अब ऑब्नोसियस ऑर्डर क्या है, जो मतलब तीखी गंध होती थी जो आपको भी थोड़ा हार्मफुल कर सकती थी। कभी अगर आपने उठाई हो वो गोली अपनी नाक तक ले गए हो तो कभी-कभी आपको मतलब अजीब सा लगता था ना, चढ़ जाती थी सिर पे, तो इसलिए वो थोड़ी हार्मफुल थी। इस वजह से यहाँ पे अब पी डाइक्लोरोबेंजीन का यूज़ करते हैं, वो उससे थोड़ी कम है।
फिर ये हमारी थैलिक एनहाइड्राइड के यूज़ में करते हैं, इंसेक्टिसाइड्स के यूज़ में हम इसको मतलब मैन्युफैक्चर में यूज़ करते हैं। फिर ये हमारे कुछ डाइज वगैरह या मेडिसिनल प्रोडक्ट वगैरह में भी यूज़ होती है। तो ये सारे इसके मेडिसिनल यूज़ हैं। अब इसके कुछ derivatives हैं, जैसे नेप्थॉल है कि ये हमारा क्या हाइड्रोक्सी ग्रुप डेरिवेटिव है। फिर इसके नेप्थली नेप्थॉल अमीन से मतलब अमीन ग्रुप यहाँ पे जोड़ दिया। तो ये मैंने derivatives के बस नाम लिख रखे हैं, वैसे ये ज़्यादा आते नहीं हैं, बाकी अंदर की बहुत सारी चीज़ें आती हैं, लेकिन कभी कभी पूछ भी लेते हैं जब थोड़ा लग ज़्यादा ख़राब हो तो, तो मैं इसके नोट्स डाल दूंगा, आप नोट्स देख लेना, ठीक है फ्रेंड। तो I hope आप लोगों को ये पूरी वीडियो complete समझ आ गई होगी। तो आज हमने naphthalene को कवर किया और इसके आगे हम आगे के ये Topic कवर करेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको नेक्स्ट वीडियोस मिलती रहें, और हमारे चैनल पे और भी बहुत सारी वीडियोस हैं तो आप उनको भी जाके देख सकते हैं, सभी यूनिट की, चैप्टर्स की। तो चलिए मिलते हैं बहुत जल्द, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye. और कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।